सभी भैयों को नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय गौ माता। मैं aravali dairy farm, Kishangarh, जिला अजमेर, राजस्थान से Aamir pathan। मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक यूनिक, अद्भुत, अजूबा गौमाता, जो कि मैंने अपनी ज़िंदगी में फर्स्ट lactation के अंदर चार दांतों में इतनी हाइट, इतनी पर्सनालिटी, इसका ऐसा पुट्ठा, ऐसी ऐसी इसकी चौड़ाई मैंने अपनी लाइफ में नहीं देखी। और नाभि का साइज, गले की कंबल, एडर वगैरह देखो आप, आगे से सीने की चौड़ाई देखो आप, पीछे से गल कंबल चौड़ाई देखो आप। बहुत ही खूबसूरत गौमाता फर्स्ट lactation के अंदर। ये सात से साढ़े सात महीने की pregnant हो चुकी है। ये मैं कहूँ आपको बड़ी से बड़ी मुर्रा की भैंस और चौथे पांचवें lactation की gir गाय और एक बड़े साइज का हॉर्स इसके सामने खड़ा कर दो, वो भी छोटा नजर आएगा। इसकी माँ का भी इतना तगड़ा रिकॉर्ड है। इसकी माँ अभी हमारे जयपुर जिले में फुलेरा गांव के अंदर खड़ी है और इसकी माँ के अभी प्रेजेंट के अंदर बुड्ढी गौमाता है, पुरानी गौमाता है, ओल्ड ब्रीड की। अभी प्रेजेंट टाइम में चौबीस लीटर बुढ़ापे के अंदर दूध दे रही है और इसकी माँ की डिलीवरियाँ हो गई होगी सत्रह के आसपास, सत्रह से अट्ठारह डिलीवरी हो चुकी है। और बहुत ही अद्भुत गौमाता है इसकी माँ और दूध में हाईएस्ट एचएफ की तरह। और ये फर्स्ट lactation में बच्चा देने वाली है और बिल्कुल गुलाबी होंठ, लाल होंठ, लाल सींग, लाल पूंछ और आंखों के लेंस बिल्कुल लाल, जो आपको अभी वीडियो में आगे देखने को मिलेगा। आंखों की पुतलियां बिल्कुल लाल, बट ये swarna kapila में नहीं आती है, ये ताम्र kapila गौमाता है, ताम्र kapila, ठीक है। और बिल्कुल लाल गुलाबी कान, लाल गुलाबी होठ, ताम्र kapila गौमाता। मैंने इतनी बड़ी बड़ी गायें लाके बेची है, मैं अपनी डेयरी से राजस्थान में आज तक किसी ने नहीं बेची होगी और आगे दस साल तक कोई नहीं बेच सकता। इतनी महंगी महंगी, इतनी क्वालिटी वाली गायें लाके बेची है, लेकिन फर्स्ट lactation के अंदर ऐसा बॉडी स्ट्रक्चर नहीं देखा जो इस गौमाता का है। जबकि ये मेरे यहाँ पे आए हुए हो गए होंगे सात से आठ दिन। सात से आठ दिन के अंदर इसका बॉडी मेरे यहाँ पे आके कम हुआ है, ज़्यादा नहीं हुआ है, कम हुआ है इसका। उसके बावजूद भी अभी देखो भूखी खड़ी है तो भी कितना अच्छा बॉडी स्ट्रक्चर है। ये हरा खाती है, हरा मेरे पास अवेलेबल नहीं है अभी, हरे की व्यवस्था नहीं है। इतने दिन बीड़ा लिया हुआ था तो बीड़े में तो हरा था, तब ये नहीं आई थी।
कान ऐसे कि आप सिक्का रख दो, सर ऐसा उल्टी मटकी की तरह कि पानी का जग रख दो, और गल कंबल होठों के नीचे से स्टार्ट हो रही है, पूरी एडर तक जाके मिल रही है, ठीक है। ये ऐसे बच्चे प्रोड्यूस करेगी। इसकी माँ ओल्ड ब्रीड की बहुत लंबे सींगों की माँ थी, और इसका भी फर्स्ट lactation में देख लो कितना लंबा सींग है, ठीक है ना। और थनों से आप लोगों को लग ही रहा होगा फर्स्ट lactation है, नहीं तो मैं नज़दीक जाके दिखा देता हूँ, क्योंकि लोगों को इसका स्ट्रक्चर देख के समझ में नहीं आएगा कि ये फर्स्ट lactation है, सेकंड lactation है। तो मैं आपको रोक अक्रम रोक देख लो, मिल्किंग होया हुआ थन नहीं है ये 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 देखो, थोड़ी सी आगे लियो आपको, ये देखो, ये मिल्किंग होया हुआ थन नहीं है, देखो आप। और मैं फर्स्ट lactation की इसकी गारंटी लेता हूं कि फर्स्ट lactation में, अब ये क्या है, सात आठ दिनों से एक ही जगह पे बंध रही है ना, तो बस ये वहीं जाना चाहती है। देखो <laughs> ये अपनी जगह पे, हम इसको घुमा के चला के फिरा के दिखाना चाह रहे थे, पर ये रुक नहीं रही थी। ये जहाँ पे हम वीडियो बनाते हैं, क्योंकि यहाँ बांधने की जगह नहीं है, बांधने की जगह दूसरी है, हम तो सिर्फ वीडियो शूट करने के लिए लेके आते हैं यहाँ पे। तो ये रुक नहीं रही थी, तो अब वापस बंधवा दी मैंने इसको। और आप इसका बॉडी स्ट्रक्चर और ये इतनी एडर निकालेगी। लोग बागों को मैं आज वीडियो बना रहा हूँ, मुझे पता है कि ये इस वीडियो में नहीं बिकेगी, क्योंकि मेरी कस्टमर, मेरे जो किराया गए हैं वो मेरे से डिलीवरी हुई हुई गाय लेना पसंद करते हैं ज़्यादातर। लेकिन मैं आज आपको वीडियो दिखाने का सिर्फ इतना सा रीज़न है कि आज ही भविष्यवाणी कर रहा हूँ, ऐसी एडर निकालेगी कि बैठ नहीं पाएगी। और आपने gir गाय के इतिहास में बहुत कम, ज़्यादा से ज़्यादा आपने पंद्रह गायें देखी होगी, ऐसी एडर बनाएगी ये गाय। फादर की तरफ से रिकॉर्ड अच्छा, मदर की तरफ से रिकॉर्ड अच्छा, हेल्थ बॉडी स्ट्रक्चर बहुत ही अच्छा, छोटा सा फेस, लंबे लंबे कान, गुंडीदार घुमावदार कान। और एक चीज़ मेरे से इससे गड़बड़ हुई है कि मैं जिस पिकअप में इसको भर के ला रहा था, वहाँ पे इसकी मेरे से पूंछ दब गई उसके डाले के अंदर, बाल टूट गए इसके। तो वो मेरे पास फ़ोटो भी पड़ी है जो मैं इसकी वीडियो की स्टार्टिंग पे लगा दूंगा। मेरे से इसके बाल कट गए, मैंने क्या डाला लोहे का बंद किया और गाय बैठी थी तो डाला बंद कर दिया, वो उसके अंदर बीच में बाल फंस गए और वो बाल बगाई खड़ी हो गई, तो एकदम से वो बाल निकल गए।
और गाय खड़ी हो गई।
मैंने बाल भी उठा के रख रखे हैं, वापस आ जाएंगे, पूंछ टूटा हुआ नहीं है, बाल उखड़े हुए हैं, तो मैंने उसकी फ़ोटो भी खींची।
बाल वापस आ जाएंगे,
आप लोग कहोगे तो मैं आइकॉन पे डाल दूंगा।
बाल भी पड़े हैं।
और मैंने बाल भी उठा के रख रखे हैं, आठ दिन हो गए, मैंने बाल भी उठा के रख रखे हैं कि मेरे से ही टूटे थे वो बाल।
नहीं तो इतनी खूबसूरत लग रही थी, जमीन को टच करती हुई पूंछ थी इसकी। अय्या अय्या। आप फॉर्चूनर रखो, ओडी रखो, उसको कोई नहीं देखेगा। इस गाय को आप अपने घर पे बांधो, सौ आदमी नहीं पूछे ना कि भैया कहाँ से आई है, तो कहना ये हेल्थ वाइज तो है, हाइट वाइज तो है, लेकिन ये वैसी ही एडर निकालेगी, वैसा ही इसका स्ट्रक्चर है, वैसी इसकी प्योरिटी है, वैसी ही इसकी पुरानी ब्लड लाइन है, वैसी ही इसकी पेडिग्री का रिकॉर्ड है। और ये ये पैर चौड़े करके खड़े होने की आदत आने वाले टाइम में इन दोनों पैरों के नीचे इतनी ज़्यादा एडर निकलने वाली है कि गौमाता एडवांस में अपने पैरों को चौड़ा करके खड़ी हो रही है। समझ रहे हो आप लोग? और पीछे से पुट्ठा इतना चौड़ा है और कमर इतनी चौड़ी है कि बिस्तर लगा के सो जाओ यदि मुर्रा की भैंस हो तो। ठीक है, तो आपको मैं एक बेहतरीन गाय, बहुत टाइम बाद, बहुत खूबसूरत, बहुत प्योरिटी वाली, बहुत लंबे चौड़े बॉडी स्ट्रक्चर वाली, चार दांत वाली गौमाता आपको दिखाई है। और मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए। तो सभी भैयों को फिर मेरी तरफ से एक बार राम राम, जय हिंद, जय गौ माता। ये देखो इसके पूंछ, आगे लेके जा, आगे लेके जा।
गोंटा बाल है।
ये देखो इसके ताम्र kapila वाले पूंछ है, ये देखो आप, ठीक है ना। ये बाल जड़ में से निकल गए थे और ये मैंने उठा के रख दी थी फिर पूंछ को। ये ताम्र kapila वाली पूंछ है, कोई भी जान के बता देगा, नहीं तो काली आती है पूंछ नीचे से गायों की। ये ताम्र kapila की पूंछ है और इसके साथ इसकी फ़ोटो भी है मेरे पास, ठीक है। तो ये मैंने पूंछ उठा के रख ली थी इसकी कि वो दब गई थी बाय मिस्टेक। तो आप लोगों को एक मेरे एक भाई हैं जिनको मेरे से बड़ी शिकायत है कि भैया आप सलाम नहीं करते हो, नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय गौ माता बोलते हो। तो भैया मैं जितने बार राम राम बोलता हूँ ना, उससे हजार गुना ज़्यादा मेरे कमेंट बॉक्स में जा जाके देख लेना, राम राम का जवाब मिलेगा। जितनी बार मैं गौ माता बोलता हूँ ना, उससे ज़्यादा आपको कमेंट के अंदर जय गौ माता लिखा हुआ मिलेगा। बाकी मैं सलाम करता हूँ, उसका जवाब बहुत रेयर चांस में पचास या साठ वीडियो के अंदर एक सलाम का जवाब आता है। इसलिए मैं सलाम नहीं करता हूँ, सलाम करें तो उसका जवाब भी आना चाहिए। मैं राम राम करता हूँ, हज़ार बार जवाब आते हैं उसके। मैं जय गौ माता बोलता हूँ, हज़ार जवाब आते हैं। गुजरात वाले जय माता जी बोलते हैं तो मैं जय माता जी बोलता हूँ तो पूरे गुजरात वालों के जय माता जी कमेंट आते हैं, ठीक है। तो मैं सलाम इसलिए नहीं करता कि सलाम का जवाब भी आना चाहिए। लो आज आप लोगों को मेरे से ये नाराज़गी थी तो मैं आज अस्सलाम वालेकुम बोल रहा हूँ। देखते हैं कमेंट में कितने जवाब आएंगे, ठीक है। तो सभी भैयों को राम राम और जय गौ माता। और एक बहुत ही हेवी बॉडी स्ट्रक्चर वाली गौ माता आज आप लोगों को दिखाई है। दिखाने का मकसद सिर्फ इतना सा था कि ये इतनी एडर निकालेगी कि ये बैठ नहीं पाएगी। आज के डेढ़ महीने या एक महीने बाद इसकी डिलीवरी होने वाली है, तो फिर आप लोगों को दिखाएंगे कि जो मैंने बोला था वो पूरा हुआ है। और मैं इतनी कच्ची गाय जब ही ख़रीद के लाता हूँ जब मुझे उसके कैरेक्टर्स दिख जाते हैं, नहीं तो पाँच दिन दस दिन की डिलीवरी होने वाली गाय, पाँच दिन दस दिन की डिलीवरी हुई भी गाय ही खरीदते हैं अपन।
पानी देख सकते हैं।
आंखों में पानी देख सकते हो, सुरमा भरा हुआ हो जैसे, ऐसी प्योरिटी है गौ माता की। और ये जो ऊंची नीची पगड़ी वाले सींग मिलेंगे आपको, ये प्योर ब्लड लाइन और प्योर गायों में ही मिलेंगे देखने को, जो कि आप, मैं भावनगर गया था, बापू की गायों में था, ठीक है, मैं गुजरात में गया था, तो जो पुरानी ब्लड लाइन चल रही है उन गायों के अंदर ही ये इतने लंबे लंबे ऊंचे नीचे सींग मिलते हैं, जो gir की पहचान होती है। बाकी आपको और कोई ब्रीड में ऐसे सींग नहीं मिल सकते। ठीक है भैया, जय गौ माता, राम राम, अस्सलाम वालेकुम।